श्री गनेशा आयनमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल है 19, 20 और 21 जुलाई 2020 का कन्या राशी के लिए जी हाँ कन्या राशी का 19, 20 और 21 जुलाई 2020 का राशी फल चलिए दोस्तो सबसे पहले जानते है 19 और 20 तारिक ये दो दिन कन्या राशी वालों के लिए कैसे रहेंगे दोस्तो ये दिन आपके लिए खास है जी हाँ आज चंद्रमा की पोजिशन बहुत बढ़िया रहेगी चंद्रमा इस दिन आपकी कुणली में दस्वे भाव में है ये कर्मभाव है इस दिन मान सन्मान प्राप्त होगा धन अरजित करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा तो आर्थिक स्थिति और अच्छी होगी दस्वा भाव कर्मभाव है यानि नोकरी बिजनेस आपके प्रोफेशन में आपको काफी लाब मिलेगा नए मोके भी मिल सकते है काम का बोज आप पर जरूर रहेगा और उस वज़े से शायद थोड़ी एनरजी की कमी भी मैसूस हो सकती है लेकिन अंततार रिजल्ट्स आप को अवश्य मिलेगा लेकिन अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो फल की अपेक्षा भी नहीं कर सकते इस समय में निवेश करना अच्छा रहेगा निवेश से फायदा होने की योग बन रहे है कोई जोकिम बरा फैसला भी ले सकते है ये समय आपके फेवर में है साड़ी अर्च मिलेगी ने दिन आपके जीवन में नए रास्ते खोल सकता है आपकी तरक्की के नए रास्ते खोल सकते है बस आपको सही दिशा में कर्म करना है और खुद पर विश्वास रखना है मेहनत करे और किसी भी चीज से ना डरे समय आपके साथ है दोस्तो इस दिन पिता से सहयोग प्राप्त होगा, पैत्रिक संपत्ती से लाब होने की संभावना है, घर में खुशी व एकता का माहोल रहेगा, धर्न अरजित करने का ये सही समय है, स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत जादा अच्छा रहेगा, ग्रहों की स्थितिया आपको सपोर्ट कर रही है, स्टू नहां प्रयास करे, कडवाहट दूर हो जाएगी, कोई नई चीज या कोई नया वाहन खरीदना चाहते है, तो समय अच्छा है, बिल्कुल खरीद सकते है, अच्छे योग बन रहे है, कोई प्रापरटी लेनी है, तो भी आपके लिए समय शुब रहेगा, कही गोमने या या प्रादी से जुड़े प्रस्ताव, अपने माता-पिता के सामने रखने है, तो ये समय आपके लिए सही है, दोस्तो इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, थोड़ी बहुत कमरदर्द की शिकायत इस समय में आपको सता सकती है, स्वास्ते से जुड़ी समस्याय आती ही है, तो कोई चोटी मोटी समस्याय आएगी, कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी, तो कुल मिला के स्वास्ते के लिए ये दिन अच्छा ही रहेगा, इस दिन ब्लैक कलर का इस्तिमाल करना आपके लिए लखी साबित होगा, और आठ नंबर इस दिन आपके लिए लखी रह स लाबस्थान में चंद्रमा के होने से आपके लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब जरूर दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा हर मनोकामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे पेंडिंग काम में आपने सोचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सुक मिलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए काफी उत्तम है इस समय में निवेश करने से आपको चार गुनातक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी इंकम में गर परिवार में प्यार और शांती का माहोल रहेगा परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए काफी अच्छा समय है आपके पार्टनर से और परिवार से इस समय में आपको पूरा सहयोग मिलेगा ये समय यात्राए करने के लिए भी बेहतरीन रहेग यात्राओं से आपको लाब हो सकता है बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते है या फिर आपके प्रोफेशन के लिए यात्रा करते है तो उसमें भी आपको लाब मिलेगा इस समय में आपकी लोवलाइप में रोमेंटिक माहोल रहेगा लोवलाइप के लिए दिन काफी अच्छा है अगर भविश्य के निर्ने लेना चाहते हो या अपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपकी लिए अनुकुल रहेगा इस समय में आपके पेंडिंग काम पूरे हो सकते है, काम करने की गती बढ़ सकती है, आपकी लगबग सारी इच्छाय पूरे होने के संकेत मिल रहे है, खरीददारी करने के लिए समय अनुकूल रहेगा, ये समय स्टूडन्स के लिए भी कापी शुप साभित होगा, जारी रखना जरूरी रहेगा नोकरी के क्षेतर में भी आपको प्रशंसा मिलेगी आपका किया गया काम लोगों को दिखाई देगा इस समय में आपका मित्रों के बीज उठना बैटना होगा इस वक्त आप अपनी परस्नेलिटी पर ज्यादा ध्यान दोगे इस समय में आप शो की नजर आओगे आप से लोग आकर्शित हो सकते हैं आपकी बोली में मिठास रहेगी सवभाव में गंविरता दिखेगी समय आपके लिए हर प्रकार से शुब है जी हाँ ये दिन आपके लिए हर तरह से शुब रहेगा इस दिन का पूरा लाब उठाए अटके पड़े काम इस दिन पूरे कर ले और इस दिन को पूरी तरह से एंजोय करने की कोशिश जरूर करे इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा आप एनरजिटिक रहोगे स्वास्त और मस्त रहोगे कुचसाह और जोस से भरपूर रहोगे इस दिन का पूरा लाब जरूर उठाए इस दिन आपके लिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और आठ अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशीफल चंद्र राशीपर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आस्-पास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह क जूते चपल डारेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे, और उनको उनकी जगय पर रखे, जूते चपलों को उनकी जगय पर कुछ इस तरह से रखे, कि वो देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है लेकिन वो चीज़े तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीज़े , बहुती गह्रा निगेटिव इफठक ढालती है क्योंकि ये चीज़े हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप सूतरा रखे, क्लीन रखे साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद